सनातन धर्म में पाठ पूजा का विशेष महत्व है। शास्त्रों में भी पूजा पाठ और अनुष्ठान का वर्णन है। मंदिरों के अलावा घर पर भी देवी देवताओं की पूजा की जाती है। व्यक्ति अपने घर पर किसी न किसी देवी देवताओं की प्रतिमा स्थापित करते हैं। शास्त्रों के अनुसार बिना प्राण प्रतिष्ठा के मूर्ति की पूजा नहीं करनी चाहिए और इस प्रकार की अनदेखी करने से व्यक्ति को पूजा का शुभ फल प्राप्त नहीं होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा क्यों की जाती है और इसकी प्रक्रिया क्या होता है? धर्म गुरुओं के अनुसार मंदिर या घर पर मूर्ति स्थापना के समय प्रतिमा रूप को जीवित करने की विधि को प्राण प्रतिष्ठा कहा जाता है। सनातन धर्म में प्राण प्रतिष्ठा का विशेष महत्व होता है। मूर्ति स्थापना के समय प्राण प्रतिष्ठा अवश्य की जानी चाहिए। साल 2024 में 22 जनवरी को अयोध्या के राम मंदिर में भी प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन किया जाएगा। इसमें रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। इसकी शुरुआत 16 जनवरी से होगी। इस दिन से ही प्राण प्रतिष्ठा हेतु अनुष्ठान किए जाएँगे। धार्मिक मत है कि प्राण प्रतिष्ठा के पश्चात मूर्ति रूप में उपस्थित देवी देवता की पूजा उपासना की जाती है। हिंदू धर्म में प्राण प्रतिष्ठा एक महत्वपूर्ण अनुष्ठान है, जिसके ज़रिए मंदिर में देवी देवताओं की मूर्ति को प्रतिष्ठित किया जाता है। ये काम अनुष्ठान के ज़रिए होता है और इसमें भजन और मंत्रों के पाठ के बीच मूर्ति को पहली बार स्थापित किया जाता है। वैसे प्राण शब्द का अर्थ है जीवन शक्ति और प्रतिष्ठा का अर्थ है स्थापना। प्राण प्रतिष्ठा का शाब्दिक अर्थ है जीवन शक्ति की स्थापना करना या देवता को जीवन में लाना। हिंदू धर्म में प्राण प्रतिष्ठा से पहले किसी भी मूर्ति पूजा के योग्य नहीं मानी जाती है, बल्कि निर्जीव मूर्ति मानते हैं। प्राण प्रतिष्ठा के ज़रिए उनमें शक्ति का संचार करके उन्हें देवता में बदला जाता है। इसके बाद वो पूजा और भक्ति के योग्य बन जाती है। फिर लोग इन मूर्तियों की पूजा कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि प्राण प्रतिष्ठा की प्रक्रिया के बाद ही मंदिर में भगवान के रूप की एक मूर्ति स्थापित की जाती है और उसकी पूजा की जाती है। जब भक्त किसी भी ऐसे स्थान पर पूजन करते हैं तब उनकी मनोकामनाओं को पूर्ति होती है। प्राण प्रतिष्ठा के लिए सबसे पहले देवी देवताओं की प्रतिमा को गंगाजल या विभिन्न कम से कम पाँच नदियों के जल से स्नान कराया जाता है। इसके पश्चात मुलायम वस्त्र से मूर्ति को पोंछने के बाद देवी देवता के रंग अनुसार नए वस्त्र धारण कराए जाते हैं। इसके बाद प्रतिमा को शुद्ध एवं स्वच्छ स्थान पर विराजित किया जाता है और चंदन का लेप लगाया जाता है। इसी समय मूर्ति का खास तरीके से श्रृंगार किया जाता है और बीज मंत्रों का पाठ कर प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। इस समय पंचोपचार कर विधि विधान से भगवान की पूजा अर्चना की जाती है और अंत में आरती कर लोगों को प्रसाद वितरित किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि मूर्तियों की प्राण प्रतिष्ठा करने से ईश्वर की पूजा करने से लोगों को भय से मुक्ति मिलती है। सभी बाधाओं से मुक्ति मिलती है और कष्टों को दूर करने का मौका मिलता है। यही नहीं, शांति की तलाश में भी भक्त ईश्वर की शरण में प्राण प्रतिष्ठित मूर्ति की पूजा करते हैं। मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा से व्यक्तिगत जीवन से बाधाओं को दूर करने का मौका मिलता है। प्राण प्रतिष्ठित मूर्ति की पूजा करने वालों को रोग दोष से भी मुक्ति मिलती है।